नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। देखो, जब से इंडिया और चाइना के बीच टेंशन इमर्ज होकर आई हैं, इंडिया ने काफी सारी चाइनीज एप्लीकेशंस पर बैन लगा दिया है। उसके बाद चाइना के द्वारा यह स्टेटमेंट दी गई कि इंडिया के द्वारा चाइनीज एप्लीकेशंस पर बैन लगाना ये डब्ल्यूटीओ के रूल्स के अगेंस्ट है। तो काफी सारे एक्सपर्ट्स ने बोला चाइना के मुंह से ये सब बातें अच्छी नहीं लगती हैं। क्यों? क्योंकि देखो, साइबर स्पेस के मामले में चाइना ने एक ग्रेट इंटरनेट वॉल इस्टेब्लिश करके रखी है। दूसरे देशों की बड़ी साइबर कंपनीज को चाइना अपने देश में ऑपरेट नहीं होने देता। जैसे एग्जाम्पल दिया जाता है 2010 का। 2010 में जब गूगल अपनी जड़ें जमा रहा था चाइना में, तो चाइना ने क्या किया, गूगल को इंस्ट्रक्शंस देना स्टार्ट कर दिया कि आप इन सब पर बैन लगाइए। मतलब अगर चाइना का कोई पर्सन ये सब चीजें सर्च करे तो ये नहीं दिखनी चाहिए आपके सर्च रिजल्ट्स में। इस प्रकार से डायरेक्शंस देनी स्टार्ट कर दी। गूगल समेत दूसरी कंपनीज के ऊपर साइबर अटैक्स भी होने लगे। तो दुखी होकर गूगल ने कह दिया कि हम चाइना को छोड़ रहे हैं। मतलब और भी काफी सारी कंपनीज थी यूएसए की जिन्होंने 2010 में चाइना को छोड़ दिया। लेकिन देखो, ठीक उसके बाद इंटरनेट का बूम आ गया, मतलब पूरे वर्ल्ड में आ गया, और चाइना में भी इंटरनेट यूजर्स की संख्या बहुत तेजी से बढ़ने लगी। 2010 के आसपास चाइना में इंटरनेट यूजर्स की संख्या थी 300 मिलियन, और आज के समय में चाइना में इंटरनेट यूजर्स की संख्या है 900 मिलियन। सोच के देखिए, इतने ज्यादा इंटरनेट यूजर्स हैं चाइना में, फिर भी वर्ल्ड की बड़ी जो इंटरनेट कंपनीज हैं, for example Amazon, Facebook, Google, ये चाइना में ऑपरेट नहीं कर पाती। तो कैसे, किस मुंह से चाइना इस प्रकार के आरोप हम पर लगा सकता है? खैर, हमारा फोकस इस आर्टिकल में यह है, जब देखो गूगल जैसी कंपनीज 2010 में चाइना को छोड़ के चली गई, तो चाइना की जो लोकल कंपनीज थी उनके लिए एक बहुत बड़ी मार्केट थी। भाई चाइना में इतने सारे इंटरनेट यूजर्स थे उस समय 300 मिलियन, जो एकदम से बढ़ने लगे थे। तो चाइना की लोकल कंपनीज को बहुत फायदा मिला, क्योंकि बड़ी कंपनीज तो थी ही नहीं यूएसए की। शुरुआत में तो देखो चाइना की लोकल कंपनीज ने यूएसए की कंपनीज को, मतलब वर्ल्ड की बड़ी कंपनीज को कॉपी किया।
जैसे गूगल है उसी प्रकार से बैदू है चाइना में, जैसे यूट्यूब है उसी प्रकार से चाइना में है योकू टूडो। मतलब कहने का मतलब यह है कि बड़ी-बड़ी जो वर्ल्ड की कंपनीज है ना, इंस्टाग्राम, फेसबुक, उन सब का कॉपीकैट आपको चाइना में मिल जाएगा। लेकिन देखो धीरे-धीरे चाइना के जो एंटरप्रेन्योर्स थे उनको यह समझ में आ गया कि सिर्फ कॉपी करने से काम नहीं चलेगा, हमारी खुद की मार्केट इतनी बड़ी है तो चाइना की मार्केट के हिसाब से हमें प्रोडक्ट्स डेवलप करने होंगे। ऐसा ही हुआ, धीरे-धीरे चाइना के पास भी टेक्नोलॉजी आती गई। 2010 में एक रिपोर्ट जारी हुई थी, उस रिपोर्ट में यूएस के प्रेसिडेंट ने यह माना था कि देखो अब चाइना की बहुत सारी एप्लीकेशंस, बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो यूएसए के प्रोडक्ट्स के कॉपीकैट नहीं हैं। मतलब कई मायनों में चाइना भी काफी आगे निकल चुका है, खास करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च और इसके components neural networks and deep learning. अब देखो ये सब तो हमने बैकग्राउंड डिस्कस किया। चाइना से पैरेलल ड्रा करने की कोशिश करते हैं राइटर। चाइना से यूएसए की कंपनीज जब चली गई थी तो चाइना की लोकल कंपनीज ने फायदा उठाया चाइना की मार्केट का। ठीक वही अपॉर्चुनिटी आज हमारे पास है। आज देखो हमने चाइनीज एप्लीकेशंस को बैन किया है तो हमारे लोकल टैलेंट के पास अपॉर्चुनिटी है कि इंडिया की इतनी बड़ी मार्केट को यूटिलाइज किया जाए। आज के समय में देखो जो इंटरनेट है सबसे सस्ता इंडिया में है और इंटरनेट यूजर्स की संख्या भी हमारे देश में काफी ज्यादा है, 500 प्लस मिलियन। चाइना इसका इस्तेमाल कर रहा था। चाइना के पास देखो जो चाइना के सिटीजन्स हैं 900 मिलियन के आसपास, उनका तो सारा डेटा है ही, लेकिन चाइना की कंपनीज को यह पता था कि अगर वर्ल्ड मार्केट पे डोमिनेट करना है ना तो उसके लिए इंडिया की मार्केट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चाइना की कंपनीज अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संबंधित एल्गोरिथम डेवलप करती और उसको इंडिया की मार्केट पर टेस्ट करती। अगर इंडिया की मार्केट पे वो खरा उतरता तो बाद में उसी एल्गोरिथम को वर्ल्ड के दूसरे देशों में भी अडोप्ट किया जाता। लेकिन अब इंडिया की मार्केट चाइना के हाथ से निकल गई है। और देखो एक हैरानी वाली बात यह है, जब इंडिया की मार्केट के लिए कंपटीशन चल रहा था यूएसए और चाइना की कंपनीज के बीच, तो इंडिया के जो एंटरप्रेन्योर थे वो ध्यान ही नहीं दे रहे थे। हमारा ज्यादा फोकस पता है किस चीज पे है? हमारी बड़ी IT companies जो हैं टीसीएस, इन्फोसिस, ये क्या करती हैं? ये डेटा सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं या फिर दूसरी IT services provide करती हैं यूरोपियन कंपनीज को, यूएसए की कंपनीज को, लेकिन इंडिया की मार्केट इतनी ज़्यादा बड़ी है, क्या आपने देखा है कोई इंडिया की कोई एप्लीकेशन वर्ल्ड पर रूल करती हो? नहीं, ऑलमोस्ट सारी जो एप्लीकेशंस हैं वो चाइना और यूएसए की हैं। जबकि देखो इंडिया एक बड़ा IT power है, लेकिन हमने इस तरफ कभी ध्यान ही नहीं दिया। अभी भी क्या हो रहा है, चाइनीज एप्लीकेशंस पर जब बैन लगा है तो हमारे बहुत सारे एंटरप्रेन्योर सामने आए हैं उन्हीं एप्लीकेशंस को रिप्लेस करने के लिए। जैसे जो एक्टर हैं अक्षय कुमार, वो बोलते हैं पबजी बैन हो गया, एक नई एप्लीकेशन आएगी फौजी। उसी प्रकार से टिकटॉक के अल्टरनेटिव्स या फिर दूसरी जो एप्लीकेशंस बैन हुई हैं उनके भी अल्टरनेटिव्स निकल के आ रहे हैं। राइटर कहते हैं भैया ऐसे काम नहीं चलेगा, आप किसी की कॉपी करके आगे निकल जाओगे, ये पॉसिबल नहीं है। चाइना ने ऐसा नहीं किया था। बाद में अलीबाबा, we chat, नई नई इनोवेशंस चाइना में निकल के आई थी। शुरुआत में तो उन्होंने कॉपी की थी यूएसए की एप्लीकेशंस की, लेकिन उन्होंने लोकल सिचुएशन को देखते हुए, उनको कैटर करने के लिए, उनकी रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए अलग-अलग एप्लीकेशंस बनाई जो चाइना के लोगों की डेली जरूरतों को पूर्ति करती थी। उसी प्रकार से देखो इंडिया में इतनी ज्यादा डाइवर्सिटी है, इंडिया में इतनी लैंग्वेजेस हैं, अलग-अलग कल्चर है, तो लोकलाइज्ड एप्लीकेशंस बनाने के लिए अगर एंटरप्रेन्योर आ-, आगे आते हैं लोकल रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से, तो फिर धीरे-धीरे इंडिया इस दिशा में सुपर पावर बनने की दिशा में आगे बढ़ सकता है। समझ गए? मतलब अगर हमारे एंटरप्रेन्योर अभी कॉपी करने की सोचेंगे तो इससे देश को फायदा नहीं होने वाला है। हमें इनोवेशन पे ध्यान देना होगा। जैसे देखो छोटा सा एरिया है राजस्थान का, हरियाणा का, यहां पे ट्रेन रूट्स को देखते हुए, लोकल फूड को देखते हुए एप्लीकेशन बनाई जा सकती है, या फिर लोकल बिजनेस आइडियाज को देखते हुए एप्लीकेशन बनाई जा सकती है, लैंडिंग से संबंधित एप्लीकेशंस बनाई जा सकती हैं। सबको तो बैंक से लोन नहीं मिल पाता है, तो लैंडिंग से संबंधित इंफॉर्मेशन कौन उधार देना चाहता है, कौन लेना चाहता है, इस प्रकार की एप्लीकेशंस का काफी ज्यादा स्कोप है। और देखो बात ये नहीं है कि ये एप्लीकेशंस इनका जो कवरेज एरिया है मतलब छोटा होगा, डाउनलोड करने वाले लोग कम होंगे। सेम तरह की एप्लीकेशंस अलग-अलग एरिया के लिए बनाई जा सकती हैं, अलग-अलग लैंग्वेज में, और उसी प्रकार से बाद में ये जो प्रोडक्ट्स हैं डेवलपिंग कंट्रीज में भी उतारे जा सकते हैं। जैसे देखो अफ्रीका की मार्केट है, साउथ अमेरिका की मार्केट है। आमतौर पे ये बड़ी जो कंपनीज हैं, चाइना की हो या फिर यूएसए की हो, ये सिर्फ वर्ल्ड के जो शुरुआत के मतलब टॉप के 15% लोग हैं उन पर ही फोकस करती हैं, नीचे के जो गरीब लोग हैं उन पर ये कंपनीज फोकस नहीं करती हैं। लेकिन हमारे एंटरप्रेन्योर्स ऐसी एप्लीकेशन बना सकते हैं जो खास करके गरीब देशों के लिए हो, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए हो, और नीचे के मतलब इनकम के मामले में नीचे के जो 85% लोग हैं उनको कैटर करती हो ये एप्लीकेशंस। तो ये सारी बातें आर्टिकल में बोली जाती हैं किस प्रकार से हमारे एंटरप्रेन्योर अब इतनी बड़ी जो हमारी इंटरनेट मार्केट है उसको एक्सप्लोइट कर सकते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.